जय हिंद दोस्तों, welcome to car spar. स्वागत है एक और वीडियो में। दोस्तों आज है हमारे पास Renault Triber. अगर दोस्तों Renault Triber के इस वेरिएंट की बात करें तो यह है RXT variant, मतलब सेकंड टॉप वेरिएंट। क्या कुछ मिलता है सेकंड टॉप वेरिएंट के अंदर, क्या अंदर फीचर्स मिलने वाले हैं, क्या इंजन स्पेसिफिकेशंस मिलने वाले हैं, सबकी बात आज इस वीडियो में होने वाली है। तो देखो, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दो। तो अब बिना देरी किए दोस्तों वीडियो करते हैं शुरू। और
दोस्तों सब बातों की एक बात, अगर इंडिया में बजट सेगमेंट में 7 seater car चाहिए तो भाई सेफेस्ट कार कौन सी मिलेगी आपको, यही सवाल हमारे और आपके मन में आता है। दोस्तों जब से अर्टिगा को जो है 0 स्टार मिले हैं ना safety rate, global NCAP safety rating में, आप खुद समझिए कि उसकी क्या हालत होने वाली है। ऐसे ही आपको पता होगा इको 7 सीटर, वो भी दोस्तों सेफ्टी के मामले में ज़ीरो है और ज़ीरो से भी ज़्यादा आप कहें तो माइनस में है। लेकिन बात आती है भाई इस सेगमेंट में अब चाहिए तो फिर कहाँ से लाएं हम सेफ्टी। तो दोस्तों सामने जो ऑप्शन दिख रहा है ना, ये है दोस्तों ग्लोबल एनकैप में 4 स्टार सेफ्टी रेटेड कार, दोस्तों रेनॉल्ट की ट्राइबर। देखो बहुत लोग इसे इग्नोर कर देते हैं कि भाई ऐसी है वैसी है, लेकिन अर्टिगा और इको इन दोनों से तो बेहतर है ही, खास तौर पर सेफ्टी में। safety rating आपके सामने आ रही है तो आप देख भी सकते हैं। और ग्लोबल एनकैप में 4 स्टार लाना दोस्तों छोटी बात नहीं होती है, बी एनकैप नहीं है ये दोस्तों, ग्लोबल एनकैप है। तो आज देखो हमारे सामने जो खड़ा है ना वेरिएंट, इसे आप सेकंड टॉप वेरिएंट या थर्ड वेरिएंट कह सकते हैं। सामने है दोस्तों Triber RXT। तो आज इस वीडियो के अंदर पूरी बात होने वाली है, आपको अंदर क्या मिलेगा बाहर क्या मिलेगा सब कुछ देखेंगे और शुरुआत करेंगे इसकी चाबी के साथ में। तो चाबी देख लो दोस्तों, कुछ इस तरह की मिलने वाली है, दो ही बटन मिलेंगे। देखो सेंट्रल लॉकिंग तो मिलती है और दोनों ही चाबी इस तरीके से मिलती है, पीछे रेनो का लोगो मिल जाता है, ठीक है। तो इस तरीके की सेंट्रल लॉकिंग होगी, दूसरी चाबी आप ये देख सकते हो इस तरीके की आपको मिल जाती है। चाबी में कोई दिक्कत नहीं है, सही है भाई, सब चीज़ बढ़िया है। सामने लुकिंग देख लो आप। देखो इसके Ex-showroom प्राइसिंग की बात करूं तो भाई सात लाख इकसठ हज़ार रुपये मात्र, सात लाख इकसठ हजार रुपये मात्र में आपको ये गाड़ी देखने के लिए मिलती है। और अप टू फोर्टी थाउजेंड तक का डिस्काउंट भी चल रहा है दोस्तों वेरिएंट के हिसाब से। इंजन की बात करूं तो 1 लीटर का 3 सिलेंडर इंजन, इकहत्तर बी एच पी की पावर और छियानवे न्यूटन मीटर का टॉर्क मिल जाता है। माइलेज 20 किलोमीटर पर लीटर का आपको निकाल के दे देती है। अब देखो बात करेंगे इसके फ्रंट वगैरह से कहां से क्या कुछ मिलता है, सारी डिटेल होने वाली है इस वीडियो में। तो एक बार लाइक जरूर कर दो भाई वीडियो को, और चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर दो। तो चलिए अब शुरू करते हैं इसके फ्रंट से और क्या कुछ आपको देखने के लिए मिलता है। तो देखो दोस्तों सामने फ्रंट में सबसे पहले तो हेडलाइट देख लो। हेडलाइट प्रोजेक्टर सेटअप आपको देखने के लिए मिलता है और इंडिकेटर ब्लिंक होता हुआ दिख रहा होगा। दोस्तों ये प्रोजेक्टर सेटअप है ना, इसके तो बेस वेरिएंट से मिलता है, बेस से टॉप एंड तक आपको यही सेटअप देखने के लिए मिलता है। नीचे फॉग लाइट आपको नहीं मिलती है। और अगर ग्रिल की बात करें तो ग्रिल आगे सामने काफी बड़ी बड़ी सी है, क्रोम का यूज है, मैट ब्लैक फिनिश में ग्रिल है, बीच में रेनो का लोगो मिल जाता है। नीचे जो आपको रेडिएटर ग्रिल दिख रही है, यहाँ ये हनीकॉम्ब पैटर्न में आपको देखने के लिए मिलेगी। नीचे की स्किड प्लेट जो है वो सिल्वर टोन के साथ में मिल जाती है और ऐसे ही सेम एज इट इज यहाँ पर आप देख सकते हो इसके हेडलैम्प को, ठीक है। अगर साइड प्रोफाइल पे आते हैं तो व्हील आर्चेस देख लो, काफी चौड़े चौड़े से आपको देखने के लिए मिलते हैं। और अगर यहाँ पे हम चलते हैं नीचे की तरफ तो ये देखिए यहाँ पर इंडिकेटर आता है दोस्तों बेस वेरिएंट में, लेकिन यहाँ पर नहीं है। उसके बाद देखो यहाँ पर देखो टायर साइज की बात करें तो पहली बात तो इसमें सी एट का आपको टायर देखने के लिए मिल जाएगा। उसके बाद एक सौ पैंसठ अस्सी की प्रोफाइल के साथ चौदह इंच का मिल जाता है। टायर जो है फ्यूल स्मार्ट के नाम से आता है सी एट का, वो मिलने वाला है। यहाँ पर डिस्क ब्रेक मिल जाते हैं और स्टील रिम मिलते हैं। ये ऊपर व्हील कैप आपको चढ़ा हुआ दिख रहा होगा। उसके बाद देखो यहाँ पर आ जाएं तो भाई ग्लॉस ब्लैक फिनिश के अंदर आपको जो है ओ आर वी एम मिल जाता है और उसी के ऊपर जो है टर्न इंडिकेटर मिल जाता है। काफ़ी अच्छा लग रहा है दोस्तों व्हाइट के साथ में ब्लैक का कॉम्बिनेशन। उसके बाद देखो डोर के ऊपर ये ग्लाइडिंग जो है काफ़ी चौड़ी चौड़ी सी, ये सेम ग्लाइडिंग नेक्सॉन में देखने के लिए मिलती है। उसके बाद देखो बी पिलर जो है ब्लैक टिप्ड आउट देखने के लिए मिल जाता है। और ऊपर की तरफ देखें तो भाई रूफ रेल्स, भाई रूफ रेल्स भी मिल रही हैं आपको इस वेरिएंट में, तो भाई सही बहुत सॉलिड से काम किया है, बहुत अच्छा लग रहा है। और इस तरफ आ जाए पीछे की तरफ तो डोर हैंडल्स वगैरह तो ये आपको दिखी गई। नीचे की तरफ देख लो, पीछे जो है डिस्क ब्रेक नहीं मिलते, पीछे आपको ड्रम ब्रेक ही देखने के लिए मिलते हैं। टायर आपको वही सेम साइज आपको चारों में देखने के लिए मिलता है। पीछे देख लो भाई टेल लाइट देखो कुछ इस तरीके की आपको दिख रही होगी, लंबी सी टेल लाइट है। हालांकि अब तो फैशन चल रहा है कनेक्टेड टेल लैंप का, लेकिन यहाँ कनेक्टेड तो नहीं मिलेगी, इस तरह की मिलती है। यहाँ देखो इंडिकेटर ब्लिंक हो रहा है, बाकी रिवर्स लैंप वगैरह दिख जाएगी। यहाँ पर ट्राइबर की बैजिंग मिल जाती है, रेनो का लोगो मिल जाता है, ठीक है। और इसके नीचे देखें तो रिवर्स पार्किंग कैमरा आपको दिखाई दे रहा होगा। ये अच्छी बात है कि भाई कैमरा मिल रहा है आपको, सेफ्टी के लिहाज से बहुत जरूरी है। अब सेंसर की बात करें तो एक, दो और तीन रिवर्स पार्किंग सेंसर मिल जाएंगे। नीचे का बम्पर जो है मैट ब्लैक फिनिश में और उसके नीचे स्किड प्लेट जो है वो सिल्वर टोन के साथ में मिल जाती है, ठीक है। तो ये है दोस्तों कुछ इस तरीके का पीछे का लुक। स्पेयर व्हील देख लो भाई, नीचे की तरफ लटक रहा है। साइज इसका जो है छोटा है दोस्तों, दो इंच छोटा है, बाहर सोलह इंच का है और नीचे जो है वहां चौदह इंच का लटका हुआ मिलेगा, ठीक है। उसके बाद देखो रियर ग्लास में बात करें तो देखो डिफॉगर नहीं मिलता है, पता नहीं क्यों नहीं मिलता है, लेकिन नहीं मिलता है। लेकिन रियर वाइपर जरूर मिलता है। और उसके बाद देखो हाई माउंट स्टॉप लैंप और वॉशर मिल जाता है। ये चीज़ ठीक, ठीक है दोस्तों, ये इतना मिल जाता है सेटअप। टेल लाइट तो मैंने आपको दिखाई दी, टेल लाइट आप देख लो। फ्यूल टैंक की बात करूं भाई, 40 लीटर कैपेसिटी का पेट्रोल टैंक आपको देखने के लिए मिलेगा। और ऊपर की तरफ यहाँ पर कुछ इस तरीके से आप देख सकते हो। एंटीना आपको ये देखिए बहुत बड़ा सा मिलने वाला है, ठीक है। तो ये है कुछ इस तरीके का सेटअप। अब एक काम करते हैं, अंदर की तरफ चलते हैं और अंदर देखेंगे क्या कुछ मिलेगा। सबसे पहले डोर ट्रिम से शुरुआत करेंगे।
तो डोर ट्रिम से शुरू करते हैं और आते हैं यहाँ पर क्या मिलने वाला है आपको सबसे पहले तो। तो इस तरीके से ये देखो, ये सब प्लास्टिक है दोस्तों, कोई भी लेदर नहीं है, कोई लेदर टच नहीं है। चारों पावर विंडो, पीछे वाली विंडो के लिए child safety button electrically adjustable मिल जाते हैं, ओआरवीएम फोल्डेबल नहीं मिलते। डोर हैंडल्स यहाँ पर मिल जाते हैं, ये सब प्लास्टिक मिलेगा, बेज और ब्लैक का कॉम्बिनेशन, बोतल होल्डर मिल जाता है, एक स्पीकर आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है। इस वेरियंट के अंदर चार स्पीकर मिलते हैं टोटल। यहाँ देख लो भाई, सीटिंग में फ्रंट में देखो नॉन एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाते हैं। फैब्रिक की बात करूँ तो बेज और ब्लैक के कॉम्बिनेशन के साथ में फैब्रिक कुशनिंग आपको देखने के लिए मिलेगी सीटिंग में। लेदर का कोई टच नहीं है, हाइट एडजस्टेबल नहीं मिलता है सीटिंग में। यहाँ से देखो आपको फ्यूल लिड ओपन करनी है और नीचे की तरफ देखें तो एक काम करें, इधर आ जाते हैं। ये देखो यहाँ पर आपको तीनों पैडल मिल जाएंगे, डेड पैडल की कोई जगह नहीं छोड़ी कंपनी ने, तो डेड पैडल नहीं मिलता है। यहाँ से आपको हेडलाइट एडजस्ट करनी है। उसके बाद थोड़ा सा यहाँ पर ऊपर की तरफ आते हैं, यहाँ चाबी इन करनी है और एसी वेंट का आप डिजाइन इस तरीके से देखते हो। अंदर बैठते हैं और अंदर बैठ के देखते हैं और क्या कुछ देखने के लिए मिलता है। दोस्तों कभी-कभी कुछ लोग बोलते हैं मैं वीडियो को बहुत तेजी से बनाता हूँ, कुछ आप बताइए, कुछ इंप्रूवमेंट मुझे करना चाहिए या अपनी स्पीड को थोड़ा स्लो करना चाहिए, आप थोड़ा सा कमेंट बॉक्स में बताइए जिससे मुझे थोड़ा सा पता चले। उसके बाद देखो यहाँ पर आ जाते हैं तो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देख लो भाई। सबसे पहले देखो सामने टीएफटी डिस्प्ले मिलती है, मतलब टीएफटी डिस्प्ले ये देखो पहले तो ऑन कर दिया मैंने इग्निशन, जगमग सा हो गया, सब नंबर पैटर्न दिख गए होंगे। यहाँ पर अब देखो बड़ा कर दिया है मैंने, इसे अगर टच करें ना दोस्तों तो यहाँ पर कोई शीशा वगैरह नहीं है, इसे डायरेक्टली देख रहे हो, हाथ से टच कर सकते हैं इस तरीके से। यहाँ पर आपको डिजिटली एमआईडी मिल जाती है, यहाँ आपको स्पीडोमीटर एमआईडी में मिलेगा, यहाँ टेम्परेचर और फ्यूल गेज देखने के लिए मिल जाता है और लेफ्ट हैंड साइड पे आपको टैकोमीटर दिखाई देता है। तो इस तरीके से दिख जाता है। और अगर देखो ट्रिप वगैरह चेंज करनी है तो वहां पर बीच में वो लगी हुई है डंडी, वहां से कर सकते हैं। उसके बाद स्टीयरिंग पे देखो फ्लैट बॉटम नाम मात्र के लिए मिलती है, ग्लॉस का टच मिल जाता है। यहाँ पर आपको ऑडियो कंट्रोल्स मिल जाते हैं सारे के सारे देखने के लिए, और यहाँ पर लेदरेट नहीं मिलेगा कोई भी चीज़। यहाँ पर रेनो का लोगो और यहाँ पर टेलीफोनिक कंट्रोल्स मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको वॉशर के कंट्रोल्स मिलते हैं और यहाँ पर आपको हेडलाइट के कंट्रोल्स मिल जाते हैं इस तरफ, ठीक है। तो ये है दोस्तों इधर का सेटअप। इस तरफ आ जाए तो देखो एसी बैंड का डिजाइन तो आपको दिख ही रहा होगा। आठ इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलता है जो एंड्रॉइड ऑटो, एप्पल कारप्ले को सपोर्ट करता है। ऑन करके देखते हैं इसे दोस्तों, अभी रुकिए। लो जी ऑन हो गया है और देखो बस अभी इतनी डिस्प्ले दिखाई दे रही है। यहाँ पर इसे क्लोजअप में देख लो, radio, media, navigation, dual tone, phone और सेटिंग वगैरह सब आपको दिख रही होगी। इसे बंद कर देते हैं, थोड़ा सा नीचे की तरफ आ जाएं तो देखो यहाँ पर आपको हेजार्ड बटन और यहाँ पर गाड़ी को लॉक अनलॉक करने के लिए बटन और यहाँ पर ट्रैक्शन कंट्रोल का बटन दिख जाएगा। ये भैया एसी वेंट, एसी जो है आपको यहाँ पर मैनुअली ऑपरेटेड ही मिलने वाला है। यहाँ पर आपको ऑटो एसी का फीचर नहीं मिलता है, ठीक है। तीन डायल से दे दिए हैं, बहुत सही लग रहा है। उसके बाद एक स्पेस यहाँ मिल जाता है और देखो यहाँ पर ये गोला सा जो बना हुआ है ना, यहाँ पर टॉप एंड में इंजन स्टार्ट स्टॉप का बटन मिलता है। उसके बाद नीचे एक टाइप ए पोर्ट, एक ऑक्स और एक ट्वेल्व वोल्ट का पोर्ट मिल जाता है। स्पेस ठीक ठाक मिल जाता है।
सही स्पेस लग रहा है। देखो रेनो की गाड़ियों में स्पेस की कमी नहीं आती। यहाँ पर फाइव स्पीड Manual transmission आपको देखने के लिए मिल जाएगा। पार्किंग ब्रेक कुछ इस तरीके से मिलता है और यहाँ पर दो कप होल्डर मिल जाते हैं। ठीक है, एक चीज़ बहुत अच्छी है दोस्तों इसमें, ये देखिए यहाँ पर आपको एक फ्रिज मिलता है भैया, स्टोरेज है ये, ठीक है, और कूल्ड का ऑप्शन है इसमें। और इस, इसका जो कूलिंग है ना, उसे आप अपने हिसाब से एडजस्ट भी कर सकते हो। हालांकि ये जो है ना पीछे वाली कूलिंग के लिए है, मैं गलत बोल रहा हूँ, ये पीछे वाली जो डोर में कूलिंग है उसके लिए। चलेंगे पीछे जब दिखाएंगे। यहाँ पर देखो भाई, एक स्टोरेज आपको यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है, ये एक बहुत अच्छा ऑप्शन है यहाँ पर। और एक यहाँ पर ग्लो बॉक्स मिलेगा। और ये वाला कंपार्टमेंट तो टाटा की गाड़ियों को टक्कर दे रहा है, काफी बड़ा है। देखो अलग अलग कंपार्टमेंट बने हुए हैं और क्या ही चाहिए दोस्तों। भाई रेनो की गाड़ियों में जगह की कोई कमी नहीं रहती, जगह तो आपको भरपूर मिलती है। ऊपर देख लो, ग्रैब हैंडल जो है बंद नहीं होगा, खुला ही रहेगा। उसके बाद देखो यहाँ पर पैसेंजर साइड में जो है सनसेट के अंदर वैनिटी मिरर मिल जाता है। ये लाइट देख सकते हो, यहाँ एलईडी बेस्ड आपको मिल जाती है व्हाइट कलर की। Manual डिमिंग आईआरवीएम मिल जाएगा। यहाँ पर एक माइक मिल जाता है। और यहाँ पर देखें तो टिकट होल्डर आप देख सकते हो, ड्राइवर साइड में देखने के लिए मिल जाएगा। ये है दोस्तों इसका फ्रंट कैबिन का सेटअप। सेफ्टी की बात करें, देखो 4 Star safety rated तो है ही, एबीडी, ईएससी वगैरह तो सब आपको गाड़ी के अंदर मिलेगा। साथ में दो एयरबैग मिल जाते हैं। तो ये सेटअप आपको गाड़ी के अंदर मिलता है और ठीक ठाक लग रहा है कैबिन, इतना भी वो नहीं है कि भाई दाम कम है गाड़ी का, सात लाख इकसठ हज़ार है तो कैबिन में थोड़ा सा कमी मिलेगी। सही कैबिन है। बाहर निकलते हैं और रियर सीट पे चलते हैं। रियर सीट पे आपको क्या कुछ देखने के लिए मिलेगा, या तो इस गाड़ी में तो आप मिड सीट भी कह सकते हो, मिडिल रो। तो यहाँ पर सबसे पहले तो डोर ट्रिम्स देख लो, इस तरीके के आपको डोर ट्रिम्स देखने के लिए मिलेंगे। यहाँ पर पावर विंडो का ऑप्शन मिल जाता है और यहाँ पर नीचे की तरफ बॉटल होल्डर, बेज और ब्लैक का जो है कॉम्बिनेशन देखने के लिए मिलेगा। सही कॉम्बिनेशन दे रखा है दोस्तों यहाँ पर। और यहाँ पर एक स्पीकर आपको देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है। यहाँ पर ये डोर हैंडल हो ही गया। अब देखो अंदर की तरफ बैठेंगे, ये चीज़ अच्छी नहीं लगती पर कोई बात नहीं। ओ my God, oh my God, यहाँ देखना दोस्तों, पीछे वाली मिडिल रो में और उसके पीछे वाली सीट में एडजस्टेबल हेड रेस्ट है और फ्रंट में नहीं है। भाई क्या ही बोले। उसके बाद देखो सीटिंग की बात करें तो देखो 60-40 में स्प्लिट हो जाती है। मैं एक काम करता हूँ, उस तरफ से बैठता हूँ, तब आपको थोड़ा सा समझ में आएगा। इधर से थोड़ा सा रिफ्लेक्शन भी आ रहा है और जगह भी कम लग रही है मुझे। यहाँ से देखिए, यहाँ से आपको समझ में आएगा। देखो ये है कुछ इस तरीके से, इसमें एडजस्टेबल हेडरेस्ट 60-40 का ऑप्शन मिल जाता है। इसे रिक्लाइन आगे की तरफ पीछे की तरफ आप कर सकते हो। पीछे एंट्री के लिए दोस्तों इसी सीट को फोल्ड करना है और कैसे करना है वो मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले हम थोड़ा सा यहाँ पर जाते हैं तो यहाँ पर एक लीवर है, उसे ऐसे पुश करेंगे तो ये सीट जो है फोल्ड हो जाती है। हेडरेस्ट खुला हुआ है इसलिए कंप्लीटली फोल्ड नहीं हो रही और यहाँ से वॉक करके जाया जा सकता है, ठीक है। वॉक करके जाएंगे और पीछे बैठ जाएंगे। देखो पीछे जो है ना सीट खुली हुई रखी है, इसमें थोड़ा सा काम चल रहा है इसलिए। उसके बाद देखो यहाँ पर इसे सीधा कर देते हैं। अब अंदर बैठ के बात करेंगे। देखो पीछे वाले पैसेंजर्स के लिए बात हो रही थी एसी वेंट की, मैंने पहले भी आपको याद दिलाया था, जो नॉब है आगे वो एसी वेंट के लिए है। तो यहाँ पर आपको पीछे बी पिलर के अंदर दोनों तरफ आपको एसी वेंट मिल जाएंगे। ये सेकंड रो वाले पैसेंजर्स के लिए सहूलियत है। उसके बाद यहाँ पर आपको एलईडी बेस्ड लाइट मिल जाती है।
for second row passengers, ठीक है। उसके बाद ये डोर हैंडल या ग्रैब हैंडल आप बोल सकते हैं, यहाँ पर मिल जाता है। ये है दोस्तों कुछ इस तरीके का सेटअप, पावर विंडो वगैरह देख लो। अब एक काम करते हैं, इसका बूट ओपन करते हैं और बूट की कैपेसिटी वगैरह देखते हैं। चलो भाई, भाई देखो डोर ओपन कर दिया है। सबसे पहले तो ये देख लो, ये यहाँ पर खुली हुई रखी है, ये मैं आपको पहले इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ, ये सीट यहाँ पे लगनी है। लेकिन देखो पीछे वाली सीट जो है फिफ्टी फिफ्टी में स्प्लिट हो जाती है, दोनों ही सीटों में एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाएगा और आगे मिडिल रो में भी मिल जाएगा, ये मैं आपको बता चुका हूँ। उसके बाद देखो यहाँ पर कोई भी कंट्रोल, एसी वेंट या चार्जिंग पोर्ट नहीं मिलता है पीछे थर्ड रो के पैसेंजर्स के लिए, उनके लिए सहूलियत नहीं है। जगह थोड़ी सी कंजस्टेड रहेगी, नी रूम कम मिलेगा, लेकिन दोनों पैसेंजर्स के लिए सेफ्टी के लिए दोनों सीट बेल्ट मिल जाती है, टेल गेट पे प्रॉपर फिनिश मिल जाती है। अब देखो स्पेस की बात करें, इसमें अगर सीट लगी हुई है दोस्तों तो आपको सिर्फ यहाँ पर चौरासी लीटर का बूट स्पेस मिलता है, लेकिन अगर दोनों सीटों को पीछे वाली को आप निकाल दोगे तो 625 लीटर का मिल जाता है, ठीक है। या फिर आप इसे फोल्ड कर दो तो फोल्ड करने के बाद भी आपको 625 लीटर का जो है ना बूट स्पेस देखने के लिए मिल जाएगा। मतलब बूट स्पेस की कमी नहीं रहने वाली दोस्तों, खासतौर पर पाँच लोग हैं ना फिर तो भर भर के बूट स्पेस है, तो बहुत सही चीज़ दे रखी है। ये सब कुछ हो गया, मैंने आगे दिखा दिया, पीछे दिखा दिया, अंदर दिखा दिया, सब हो चुका। अब क्या बात करनी है इसके बारे में, हाँ एक काम करते हैं, अब एक काम करते हैं कि इसके हेजार्ड ऑन करते हैं, बाहर आते हैं और फिर बात करते हैं इसकी वारंटी वगैरह के बारे में। तो बाहर आके अपनी पोजीशन लेते हैं पहले, और हाँ जी, हाँ तो भाई यहाँ पर आ चुके हैं हम, और सबसे पहले बात करेंगे कि भाई इसमें आपको जो है क्या मिलने वाला है। सबसे पहले तो वारंटी सुन लो दोस्तों, आपको तीन साल या एक लाख किलोमीटर की गारंटी या वारंटी आपको देखने के लिए मिल जाती है कंपनी रेनो की तरफ से। और उसके बाद safety rating तो है ही दोस्तों इस गाड़ी की। मेन चीज़ तो दोस्तों इसकी safety rating है, खासतौर पे इस सेगमेंट की गाड़ी में, क्योंकि इस सेगमेंट में आपको किसी और गाड़ी में या किसी और ब्रांड में इतनी सेफ्टी देखने के लिए नहीं मिलती है। तो देखो अगर आप इसे 7 सीटर को चाहिए, आपको एक सस्ती 7 सीटर चाहिए, साथ में आपको सेफ्टी भी चाहिए, तो मेरे हिसाब से बहुत अच्छा ऑप्शन है। इसके अलावा दूसरा ऑप्शन मार्केट में है ही नहीं आपके पास, ठीक है। तो आप बताइए आपको ये गाड़ी की वीडियो कैसी लगी, पसंद आई हो तो लाइक कर देना, और चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। और डिस्काउंट की जो बात चल रही थी ना, वो वेरिएंट के हिसाब से चालीस हज़ार रुपये का आसपास का डिस्काउंट आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में, इस वीडियो में इतना ही। सो जय हिंद।